Good morning friend, myself doctor Shilpi Jaiswal. आज हम लोग जिस टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं वह है जॉन लॉक की फ़िलॉसफी में स्टेट के क्या साइलेंट फीचर हैं। यानी जॉन लॉक अपनी फ़िलॉसफी में, अपने दर्शन में राज्य के बारे में क्या बताते हैं। हम ये सभी जानते हैं कि जॉन लॉक ने एक बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया है और वो है सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी या सामाजिक संविदा अथवा सामाजिक समझौते का सिद्धांत। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि जिस सामाजिक समझौते के द्वारा एक राज्य की उत्पत्ति है, होती है, यानी कि एक स्टेट जो है वो इमर्ज होता है, उसके क्या-क्या साइलेंट फीचर हैं, उसकी क्या-क्या विशेषताएँ हैं उस राज्य की, जिसकी बात जॉन लॉक ने अपनी फिलॉसफी में की है। यहाँ पर हम सभी जानते हैं कि जॉन लॉक ने एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी की बात की है। आप, मैंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी पे एक वीडियो बना रखा है और आप जो है मेरे प्ले लिस्ट पे जाकर उसको आसानी से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आ, हम यहाँ पे बात करेंगे कि जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के थ्रू जो जॉन लॉक ने जिस राज्य की बात की है कि यहाँ पर एक राज्य होगा, एक सॉवरन, सॉवरेनिटी होगी, एक सॉवरन होगा, उसके काम क्या हैं, उसके फीचर्स क्या हैं। तो यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि यहाँ पर जितने भी नागरिक हैं जो कि स्टेट ऑफ नेचर में रहते हैं, प्राकृतिक अवस्था में रहते हैं, और वहाँ पर उनको कुछ प्राकृतिक अधिकार भी आ, मिले हुए थे। और ये प्राकृतिक अधिकार है राइट टू लाइफ यानी जीवन का अधिकार, राइट टू लिबर्टी स्वतंत्रता का अधिकार, और तीसरा है राइट टू प्रॉपर्टी संपत्ति का अधिकार। तो यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि इन्हीं तीन राइट्स को सिक्योर करने के लिए ही आ, कि स्टेट ऑफ नेचर यानी प्राकृतिक अवस्था में जितने व्यक्ति हैं वो एक राज्य को बनाते हैं। क्योंकि यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि राज्य की उत्पत्ति सामाजिक समझौते से हुई, चूँकि प्राकृतिक जीवन या प्राकृतिक अवस्था बहुत ही अच्छा था, उसमें कोई भी लड़ाई झगड़ा नहीं था, ह्यूमन नेचर बहुत ही हेल्पफुल था, बहुत दयालु था, एक दूसरे की मदद करता था, और ये हमारे तीन प्राकृतिक अधिकार भी थे। लेकिन यहाँ पर एक समस्या ये थी, एक प्रॉब्लम ये थी कि जो भी नेचुरल राइट्स थे वो क्लियर नहीं थे, और अगर कोई भी यहाँ पर अगर किसी के नेचुरल राइट्स को वॉयलेट करता है, किसी के भी प्राकृतिक अधिकारों का अगर उल्लंघन करता है, तो यहाँ पर कोई न्यायाधीश नहीं है, कानूनों की व्याख्या करने वाली कोई एक सत्ता नहीं है। तो तो इन सारे जो अभाव थे, ये सारे जो प्रॉब्लम्स थे, इसको दूर करने के लिए ही व्यक्ति ने अपने right to life, right to liberty और राइट टू प्रॉपर्टी, इन तीन प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करने के लिए और इसको सिक्योर करने के लिए ही राज्य को बनाते हैं। तो जॉन लॉक ये कहते हैं कि समझौते के द्वारा राज्य जो है वो तीन काम करता है। यहाँ पर स्टेट जो जो कि कॉन्ट्रैक्ट का एक पार्ट भी है, यहाँ पर आप जो कॉन्ट्रैक्ट के बारे अगर आप जानना चाहते हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो जॉन लॉक ये कहते हैं कि जो स्टेट है, जो राज्य है, वो लगभग तीन काम करेगा और वो काम है कि पहले तो वो प्राकृतिक अधिकारों की व्याख्या करता है, यानी कि वो जो नेचुरल राइट्स है उसको इंटरप्रेट करता है। और और दूसरा ये है कि वह जो है गवर्नमेंट को वो जो चलाता है वो शासन का संचालन करता है और कानून को लागू करने के लिए शासन का संचालन करता है। और तीसरा ये है कि अगर कोई उस कानूनों का उल्लंघन करता है तो उस अपराधियों को दंड देता है। तो यहाँ पर जॉन लॉक जो है वो ये कहते हैं कि सामाजिक समझौते के आधार पर जिस राज्य की स्थापना की जाती है उसके क्या-क्या फीचर्स हैं, इसको हम लोग अभी देखेंगे। तो यहाँ पर ये पॉइंट्स हैं कि according to JohnlockeFeatures_Of_The_State what is the silent feature of the state, यानी जॉन लॉक ने अपनी फिलॉसफी में जो राज्य की विशेषताएँ बताई हैं वो क्या-क्या है। तो यहाँ पर हम लोग इसको पॉइंट वाइज डील करते हैं। तो यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि यहाँ पर दो तरीके के समझौते हैं, there are two contract, first is social contract and second is a governmental oblique political contract. पहले जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसमें सारे नागरिक जो हैं आपस में समझौता करते हैं और जो दूसरा गवर्नमेंटल जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें नागरिक और सरकार के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है या, या गवर्नमेंट के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है। यहाँ पर जितने भी नागरिक हैं, जितने भी सिटीज़न हैं, जितने भी व्यक्ति हैं जो कि प्राकृतिक अवस्था में हैं, वो सरकार से आ, को ये कहते हैं कि ठीक है, आज से हम आपको एज ए गवर्नमेंट इलेक्ट करते हैं, बट आपकी की ये ड्यूटी है कि हमारे इन तीनों फंड जो प्राकृतिक अधिकार हैं, जो हमारे तीन नेचुरल राइट्स हैं, उसको आप प्रोटेक्ट करेंगे। तो यानी कि यहाँ पर दो तरीके का कॉन्ट्रैक्ट हुआ, एक सोशल और दूसरा गवर्नमेंटल। और अगर वो गवर्नमेंट, ये जो गवर्नमेंट है वो इसीलिए भी बनी है क्योंकि यहाँ पर प्राकृतिक अवस्था में जो स्टेट ऑफ नेचर है उसमें आ, इन तीनों जो नेचुरल राइट्स है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट बनी है। और लेकिन अगर ये गवर्नमेंट इन तीन नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं कर पाती है तो जो गवर्नमेंटल जो कॉन्ट्रैक्ट है यानी दूसरा वाला वो फेल हो जाएगा। तो यहाँ पर सोसाइटी एज it is रहेगी, यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट यानी नागरिक आपस में आ, उन, उन वो कॉन्ट्रैक्ट फेल नहीं होगा। फेल कौन सा होगा? Governmental contract. Social contract as it is रहेगा, लेकिन अगर गवर्नमेंट सही तरीके से काम नहीं करती है, यानी कि आपके प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा नहीं कर पाती है अकॉर्डिंग टू जॉन लॉक, तो जो गवर्नमेंटल कॉन्ट्रैक्ट है जो कि सर जो कि राजनीतिक अधिकार है, रा, राजनीतिक जो समझौता है वो फेल हो जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट है कि state is based on consent, यानी कि जो समझौता है वो जनता की सहमति पर आधारित है। जहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि जॉन लॉक का जो राज्य है वो जन सहमति पर आधारित है, वो कंसेंट पे बेस्ड है।
यहाँ पर जॉन लॉक ने समझौते में केवल उन्हीं व्यक्तियों को शामिल किया है जो कि राज्य का निर्माण करना चाहते हैं और जो व्यक्ति राज्य में नहीं रहना चाहते हैं वो अगर चाहें तो प्राकृतिक अवस्था में पहले की तरह ही बने रहें। और यहाँ पर जो स्टेट है वो डेली वो यहाँ पर अपना कोई पावर यूज़ नहीं करेगा। यहाँ पर अपना कोई भी किसी भी तरीके का बाध्यकारी दबाव नहीं है। यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जनता ने किया और उसके बाद एक कॉन्ट्रैक्ट जो जनता और सरकार के बीच में होता है। तो यहाँ पर ये टाइपिंग मिस्टेक हो गया है क्योंकि लीक का मानना है, यहाँ लीक नहीं, यहाँ लॉक होगा। तो यहाँ पर लॉक का ये मानना है कि सहमति ही विश्व की प्रत्येक वैध सरकार का निर्माण करती है। It's means कि कहीं पे भी कोई भी गवर्नमेंट हो वो तभी वैलिड होगी, वो तभी वैध होगी जबकि नागरिक खुद अपनी इच्छा से उस सरकार का निर्माण करे, न कि कुछ लोग ज़बरदस्ती उस सरकार का निर्माण करें, जैसे कि अभी अफगानिस्तान में हो रहा है। तो अफगानिस्तान में जो तालिबान की आ, का जो शासन है वो वैलिड नहीं है। यहाँ पर जैसे कि आपका इंडिया हुआ या कोई भी डेमोक्रेटिक कंट्री है तो वहाँ पे जब तक कंसेंट नहीं होगा वो लीगल गवर्नमेंट नहीं कहलाएगी। जो नेक्स्ट है वो ये है कि जितने भी नेचुरल राइट्स हैं उस उस सबको गिव अप नहीं किया जाता है, उन सारे प्राकृतिक अधिकारों का त्याग नहीं किया जाता है। यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो जितने भी नागरिक हैं वो अपने सारे अधिकार तो दे देते हैं सॉवरन को कि ठीक है आज से आप हमारे ऊपर जो है वो शासन करिए, हम आ, हमारी रक्षा करिए, हमारे प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करिए, लेकिन तीन जो अधिकार हैं, जो प्राकृतिक अधिकार है वो अपने पास रखता है। वो right to life, right to liberty और राइट टू प्रॉपर्टी ये नागरिकों के पास ही रहेंगे, ये जनता के पास ही रहेंगे और ये वो अपने अधिकारों का त्याग, अपने इस राइट्स को गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र नहीं करता है। नेक्स्ट ये है कि government is the part of this contract. यहाँ पर शासक जो है वो समझौते का एक पक्ष है। जैसा कि uh, अगर आपने हॉब्स का मेरा वीडियो देखा होगा तो उसमें ये है कि हॉब्स का जो लेवियाथन है, जो सॉवरन है, वो उस कॉन्ट्रैक्ट का रिजल्ट है, वो कॉन्ट्रैक्ट में पार्टिसिपेट नहीं करता है। लेकिन यहाँ पर जॉन लॉक के अकॉर्डिंग यहाँ there there are two type of contract, first is the social and second is the governmental contract. तो यहाँ पर जो गवर्नमेंटल कॉन्ट्रैक्ट है वो तो जनता और आ, सरकार के बीच में हो रही है और ये आ, जो समझौता है तो इसमें एक पार्ट जो है वो गवर्नमेंट या शासक है और यहाँ पर ये गवर्नमेंट को आ, ये ज़रूरी है कि वो उस समझौते, उस कॉन्ट्रैक्ट को फॉलो करे।
नेक्स्ट है कि स्टेट is limited, यानी कि जो राज्य है वो सीमित है। यानी कि यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि, कि जॉन लॉक का जो समझौता, जॉन लॉक के द्वारा जो समझौता हुआ, जो सॉवरेनिटी बनती है वो क्या है, सीमित है, मर्यादित है, लिमिटेड है। यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि जॉन लॉक का जो राज्य है वो निरंकुश हो नहीं सकता, वो एब्सोल्यूट नहीं हो सकता, उस पर बहुत सारी लिमिटेशन है, बहुत सारी सीमाएँ हैं। पहला ये कि राज्य या जो सॉवरन है वो अपनी अथॉरिटी, वो अपनी सत्ता जनता से लेता है। दूसरा, राज्य को आ, को ये सत्ता या अधिकार जो है वो एज अ ट्रस्ट मिली हुई है, एक न्यास के रूप में मिली हुई है। यानी कि आ, ये न्यास या ट्रस्ट का मतलब क्या होता है कि किसी विदेश विशेष उद्देश्य के कारण ही किसी ट्रस्ट का या न्यास का निर्माण होता है। तो यहाँ पर राज्य का जो राज्य को बनाने का उद्देश्य या इस सॉवरन को इलेक्ट करने का या इस सरकार को बनाने का जो उद्देश्य क्या है कि नागरिकों के प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा करना, जो कि तीन है। तो इसीलिए यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि ये जो राज्य है, ये जो सॉवरन है, वो एज ए ट्रस्ट है और वो किसी विशेष उद्देश्यों की पूर्ति के लिए ही बना हुआ है। तो यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि मनुष्य द्वारा राज्य का निर्माण जो है वो है संपत्ति का संरक्षण, क्योंकि यहाँ पर सभी की एक इच्छा होती है कि जो हमारी प्रॉपर्टी है वो किसी दूसरे के द्वारा कब्जे में ना लिया जाए, किसी की प्रॉपर्टी किसी के द्वारा छीनी ना जा सके। तो इसलिए यहाँ पर जो जॉन लॉक है वो राइट टू प्रॉपर्टी को बहुत अधिक महत्व देते हैं। वो कहते हैं कि सबकी इच्छा होती है कि अपना कुछ एक संपत्ति रखे। तो यहाँ पर जो राज्य है अकॉर्डिंग टू जॉन लॉक वो क्या करेगा, वो नागरिकों के जो प्रॉपर्टी है, जो संपत्ति है उसकी रक्षा करेगा और ये देखेगा कि कहीं कोई दूसरा नागरिक उस संपत्ति का आ, को अपने कब्जे में गलत तरीके से तो नहीं ले रहा है। और यहाँ पर ये इस तरीके से ये एक ट्रस्टी के रूप में है और ट्रस्टी के रूप में आ, मतलब ये इसका मतलब निकलता है कि जो सरकार की जो शक्तियाँ हैं, जो पावर है, वो लिमिटेड है। और यहाँ पर अगर गवर्नमेंट इस लिमिटेशन को वॉयलेट करती है, इन सारी सीमाओं का उल्लंघन करती है, तो सर, समाज को ये अधिकार है कि वो सरकार को भंग कर दे। यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव स्टेट के अंतर्गत जॉन लॉक जो है वो ये बात करते हैं कि मेरा जो राज्य है, मेरा जो गवर्नमेंट है, वो काम, वो क्या-क्या कार्य नहीं कर सकता। नेगेटिव का मतलब ये होता है कि वो सारे नेगेटिव फंक्शन, वो सारे कार्य जो कि स्टेट के अगेंस्ट हैं, यानी राज्य उसमें चाह कर भी इंटरफेयर नहीं कर सकता, वो कार्य नहीं कर सकता। तो जॉन लॉक का जो पॉलिटिकल फिलॉसफी है उसमें राज्य के जो कार्य हैं जो कि निषेधात्मक हैं, जो कि निगेटिव हैं, वो जॉन लॉक ये कहते हैं कि राज्य क्या करेगा, केवल उन सारे प्रॉब्लम्स को, वो सारी असुविधाओं को, उन सारे कठिनाइयों को दूर करने का कार्य करता है जो कि स्टेट ऑफ नेचर में थी।
यानी कि वो केवल सिक्योरिटी दे सकता है, जस्टिस के लिए कार्य कर सकता है, और अगर कोई किसी के नेचुरल राइट्स को वायलेट करता है, किसी के प्राकृतिक अधिकारों का उल्लंघन करता है, तो वो कार्य कर सकता है। यहाँ पर जो निगेटिव है तो यहाँ पर according to C L Weber, C L Weber ये कहते हैं कि John, according to John Locke, यहाँ पर जो जॉन लॉक ने ये जो अपने राज्य की विशेषताएँ बताई, उसके अंतर्गत वो लोगों को शिक्षा देने, उनका स्वास्थ्य सुधारने, उनको नैतिक बनाने का कोई कार्य नहीं, राज्य नहीं कर सकता है। इसके अलावा इसके जो निगेटिव फंक्शन, निगेटिव जो कॉन्सेप्ट है स्टेट के लिए वो ये है कि राज्य जो है वो नागरिकों की संपत्ति पर मनमाना कर भी नहीं लगा सकता। It's means कि कोई भी अपनी मर्जी से कोई टैक्स नहीं लगा सकता, क्योंकि यहाँ पर स्टेट का इमरजेंस क्यों हुआ है, इसी जो प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन के लिए। There are three natural rights और राइट टू प्रॉपर्टी को जॉन लॉक है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। वो ये कहता है कि प्रॉपर्टी एक ऐसा चीज़ है जो व्यक्ति को बहुत अच्छा लगता है, संपत्ति जो है वो सभी की इच्छा होती है कि उसे अर्जित करे। तो यहाँ पर राज्य जो है वो एक ट्रस्ट के रूप में है और यहाँ पर वो चाह कर भी जो नागरिकों की जो संपत्ति है उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता है। नेक्स्ट ये है कि citizen have right to revolt. यहाँ पर जनता को विद्रोह करने का जो अधिकार है वो जॉन लॉक देता है। वो ये कहता है कि शासक और सरकार की जो स्थापना है वो मनुष्यों के समझौते और सहमति पर होती है। It's means कि जितने स्टेट ऑफ नेचर में जितने भी ह्यूमन बीइंग थे उन्होंने अपने कंसेंट पर उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट किया और एक गवर्नमेंट को स्टैब्लिश किया। लेकिन अगर यहाँ पर गवर्नमेंट जो है अगर वो काम नहीं करती है जिसके लिए उसको स्टैब्लिश किया गया है, तो यहाँ पर जनता जो है वो उसको रिवोल्ट करके रेवोल्यूशन के थ्रू उस गवर्नमेंट को रिमूव भी कर सकती है। अगर इसके अलावा अगर हम और बात करें कि जॉन लॉक ने अपने स्टेट अपने स्टेट के बारे में और क्या फीचर्स बताए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि जॉन लॉक के अनुसार ये जो स्टेट है इनका वो पूरी तरीके से वैधानिक है, लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है। यहाँ पर जॉन लॉक जो है वो वैधानिक राज्य की अवधारणा को प्रतिपादित करते हैं, यानी कि यहाँ पर रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं। रूल ऑफ लॉ आप सभी जानते हैं कि जैसे ब्रिटेन में है और वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन रिटन रूप में न होते हुए भी रूल ऑफ लॉ है, यानी कि रूल ऑफ लॉ के अकॉर्डिंग कि जो गवर्नमेंट है वो अपना मनमाना काम नहीं कर सकती है। तो यहाँ पर जॉन लॉक भी रूल ऑफ लॉ या विधि के शासन की बात करते हैं, विधि के शासन की बात कर रहे हैं, मनमाने शासन की नहीं। यहाँ पर जॉन लॉक ये कहते हैं कि जहाँ मनुष्य जो है वो आ, अगर यहाँ पर किसी को लिबर्टी नहीं है, कोई भी उस लिबर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं है, तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उसका यही काम है कि वो इस तरीके की लिबर्टी को प्रोटेक्ट करे, अपनी कंट्री को डेवलप करे। और यहाँ पर जॉन लॉक जो है वो लॉ को, विधि को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानते हैं।
और रूल ऑफ लॉ के तहत वो वो ये चाहते हैं कि जो गवर्नमेंट है और जो सिटीज़न है, यानी शासक और शासित, दोनों को पर ही समान रूप से विधि का जो शासन है वो इम्प्लीमेंट हो, लागू हो। तो यहाँ पर रूल ऑफ लॉ को रूल ऑफ लॉ के इम्पोर्टेंस को बताते हुए जॉन लॉक ये कहते हैं कि जहाँ पर आ, कानून नहीं होता वहाँ स्वतंत्रता भी नहीं हो हो सकती। यह ये जॉन लॉक का बहुत ही इंपॉर्टेंट कोटेशन है। <clears throat> Where there is no law there is no freedom. It's means कि जहाँ का यहाँ पे इस जॉन लॉक के इस कोटेशन से ही पता चलता है कि जो रूल ऑफ लॉ है या जो लॉ है उसका इम्पोर्टेंस क्या है। तो यहाँ पर ये स्टेट को लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से ये बताते हुए जॉन लॉक ये कहते हैं कि बिल्कुल ये जो जो मेरा शासक है वो सारे काम कर सकता है, लेकिन वो रूल ऑफ लॉ को रूल ऑफ लॉ को ब्रेक नहीं कर सकता, वो विधि के शासन के विरुद्ध नहीं जा सकता। और यहाँ पर वैधानिक राज्य का जो ये विचार है ये जॉन लॉक की सबसे बड़ी then है। यहाँ पर जॉन लॉक ने अपने नेचर ऑफ सॉवरेनिटी यानी जो अपनी संप्रभुता बताई है वो किस तरीके की बताई है, पॉपुलर सॉवरेनिटी यानी कि राजनीतिक संप्रभुता। आप सभी जानते हैं कि जो अगर एग्जाम्पल के रूप में देख लें कि तो भारत के जो नागरिक हैं उसमें कौन सी संप्रभुता है, वह है राजनीतिक संप्रभुता। और इसी राजनीतिक संप्रभुता को हम अपनी इच्छा से ए, किसी को चुनते हैं, किसी वोट के थ्रू चुनते हैं, तो हमारे हमारे पास है पॉलिटिकल सॉवरेनिटी, हमारे पास है राजनीतिक संप्रभुता। और जब हम किसी को एज अ गवर्नमेंट अपना इलेक्ट कर लेते हैं, अगर लोकसभा का चुनाव हो तो उसमें या विधानसभा का चुनाव हो उसमें, तो वो जो सरकार बनकर आएगी तो वो पॉलिटिकल सॉवरेनिटी के द्वारा ही बनती है। अब जो गवर्नमेंट के पास जो सॉवरेनिटी होगी अब वो है लीगल सॉवरेनिटी। तो देखिए कि जॉन लॉक कितने आ, मतलब कि आ, ऐसे पाश्चात्य विचारक थे और जिनकी जो आई, ये आइडियोलॉजी है वो आज भी इंडियन कॉन्टेक्स्ट में यहाँ तक बिल्कुल सच होती है कि जो सॉवरेनिटी का जो नेचर है वो किस तरीके का है और किस तरीके से हम अपने गवर्नमेंट को इलेक्ट करते हैं। और यहाँ पर उन्होंने नागरिकों को कितना अधिक इम्पोर्टेंस दिया है। इसीलिए नागरिकों को इम्पोर्टेंस देने के कारण और व्यक्तियों को इम्पोर्टेंस देने के कारण, और यहाँ पर उन्होंने स्टेट की बात तो की पर स्टेट को पूरी तरीके से एब्सोल्यूट नहीं बनाया। उसने गवर्नमेंट को, उसने उसने जो सॉवरन है, जिस सॉवरन की उसने कल्पना की, जिस राज्य की उसने कल्पना की, जिस सरकार की उसने कल्पना की, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि वो जो है वो भी लिमिटेड होगा, उस पर भी कंट्रोलिंग पावर होगी, वो मनमाना काम नहीं कर सकता है। यहाँ पर इन्होंने रूल ऑफ लॉ को इम्पोर्टेंस दिया। That's why Johnlocke is regarded as a father of liberalism, यानी कि जॉन लॉक को उदारवाद का जनक कहा जाता है। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए जिसमें कि हम इसी बात पर चर्चा करेंगे कि जॉन लॉक को उदारवाद का जनक क्यों कहा जाता है। तो ये वीडियो देखने के लिए thank you.